आपको अपने अतीत के दर्द को भुलाना ही होगा। अतीत को पीछे छोड़ो। अतीत को पीछे छोड़ दें ताकि आप अपने भविष्य पर ध्यान दे सकें। अतीत को मर जाने दो ताकि आप पूरी तरह से जी सकें। आपका संघर्ष, आपकी कहानी, इसलिए नहीं कि यह महत्वपूर्ण नहीं था, बल्कि अपने भविष्य के लिए आपकी जिंदगी ज्यादा जरूरी है। आप देखते हैं, आप अपने अतीत को नहीं बदल सकते। शिकायतों को पकड़े रहना आपको वहां कभी नहीं जाने देगा जहां आप जाना चाहते हो। ये ऐसी चीजों को पकड़े रहना जिन्हें आप बदल नहीं सकते, पागलपन है। इसे जाने दो ताकि आप जी सको। आपने देखा, मैं उन सभी चीजों पर अपना ध्यान लगा सकता हूं जो मेरे जीवन में गलत हुआ। हो सकता है मैं इस खेल में शिकार बनने वाला खेल खेलूं। मेरे पास इस दुनिया को कोसने का हर अधिकार था, मुझे इस स्थिति में डालने के लिए, मुझे इस परिवेश में डालने के लिए। मुझे इसे क्यों मिटा देना चाहिए और बाकी सुखी रहेंगे? मुझको क्यों भुगतना चाहिए और बाकी सब आजाद रहें? मुझको क्यों बेघर होके रहना चाहिए जबकि बाकी सब अपने सर के ऊपर की छत पर लुत्फ उठाएं? लेकिन मेरा मानना है कि मुझे वो सब देखना होगा, वो इंसान बनने के लिए जो आज मैं हूं। मैंने अपनी परिस्थितियों से परिभाषित न होने का फैसला किया है, बल्कि अपनी परिस्थितियों की जगह अपने नजरिए से प्रभावित होने का फैसला किया है। अपनी ऊपर उठने की क्षमता से परिभाषित सीमाओं और कमियों की पीढ़ियों से ऊपर उठो। मेरे चारों ओर की महत्वाकांक्षा से ऊपर उठो, नकारात्मकता से ऊपर उठो, हर चीज से ऊपर उठो। आपने देखा, मेरा मानना है कि भगवान हमें वही देता है जिसे पाने की हम में शक्ति है। मेरा मानना है कि भगवान हमें वही देता है जिससे हम शक्तिशाली बनने को तैयार होते हैं। वो दर्द जिसके साथ मैं रहा हूं, वो संघर्ष जिसके साथ मैं रहा हूं, ये सब जरूरी था आज मुझे यहां पहुंचाने के लिए। आप सबसे नीचे रहकर दूसरों के लिए महसूस नहीं कर सकते अगर आप खुद वहां कभी नहीं रहे। आप साहसी नहीं बन सकते अगर आपने कभी डर से लड़ाई नहीं की है तो। आप शक्तिशाली नहीं बन सकते अगर आप समय पर दोबारा उठकर खड़े नहीं होते। जब जिंदगी आपको नीचे गिरा देती है, आप दूसरों की मदद नहीं कर सकते अगर आपने कभी असहाय महसूस नहीं किया है तो। आपने अपने अतीत को पीछे छोड़ना चुना है। आपने फैसला लिया है कि अतीत को पकड़े रहना जरूरी नहीं, ज्यादा महत्वपूर्ण आपका भविष्य है। जिंदगी आपका इम्तिहान लेती है और आप जीतेंगे। जिंदगी वापस आएगी और फिर से मेरा इम्तिहान लेगी, लेकिन अब मैं जान गया हूं कि मेरे पास इसे हराने के लिए शक्ति मौजूद है। आप अपनी जिंदगी का अगला अध्याय नहीं लिख सकते अगर आप पहले अध्याय ही पढ़ते रहेंगे तो पहला बाकियों की तुलना में अच्छा नहीं होगा। आप अपनी कहानी के लेखक हैं। दूसरों को कलम मत पकड़ने दीजिए। अपनी किताब को अपने अतीत द्वारा प्रकाशित मत होने दीजिए। ये आपकी कहानी है।
साहसी बनिए जब आप ये कहानी लिख रहे हो। बड़े सपने देखिए, जानिए कि आप ताकतवर हैं, उससे भी ज्यादा आप खुद को समझते हैं। अतीत को अभी पीछे छोड़ दीजिए। ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। इस वीडियो को पसंद करें, शेयर करें और कमेंट करें। हमारे चैनल के और वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।